प्रदेश के नव निर्वाचत मुख्यमंत्री मोहन यादव के आदेश के बाद खुले में मास मच्छी बेचने वालों पर इन दौर में भी कारवाई शुरू हो गई है जहां शहर के बंबई बाजार में नगर निगम स्वास्त विभाग के अधिकारी पहुचे और कारवाई की मुख्यमंत्री मोहन यादव के एक आदेश के बाद पूरे प्रदेश में खुले में मास मच्छी आदी बेचने वालों पर कारवाई हो रही है बीते दिनों उज्जेन शहर में हुई कारवाई के बाद इन दौर के बंबई बाजार में नगर निगम का अमला पहुचा ज किशी कुमार ने बताया है कि मुख्यमंत्री की निदेशों के अनुसार निगम की द्वारा शहर में कारवाई की गई है आज कोई कारवाई में बंबई बाजार में 17 दुकानों को चिन्नत किया गया है जहां खादी सुरक्षा नियम के विरोधिकारे करने वालों को सक्त दाया देने के साथ ही कई दुकानदारों पर चलाने कारवाई भी की गई अच्छा का है अच्छा लेड़ एक आपके आपके अपर बीजार लगा लगाओ यह जाली लगाओ यह काष लगाओ अंदर बेचों बाला वेजिए इतने जाला ने कारवाई हुए कि अभी तर्देव दिये गए हैं कि माननी मुस्वमांति ने जुआरत जो देव दिये अगरा यह किसी प्रकार का मास घुले में विक्रह नहीं होगा फुटपातु पर दुकान नहीं रहेगी उसी के संद्व में ये सब कारोई की जा रही है आज बंबई बजार में अपनी कारोई है इसमें जो भी कांच जाली परदे लगाने की जो इनको इदायत दी गई है और इसमें किसी प्रकार का आम नागरी को कुछ से परिशानी नहीं रहे अभी तब तो इसा को गुरोथ सामने आया नहीं है यहां पर 17 दूकान नहीं करें किक्ते दिन की हिराइदी इक इतने समयटिया है नहीं कल सही गया है जाली परदे वगरा लगवाले कल सो सब वेवस्थित वेपार करें मिट पर बारे रिशी कुमार गोड़े अब आपके मोबाई और स्माथ टीवी पर लाइब प्लें स्टोल से दाउन्लोड करें टाइम स्माथ टीवी एप्ट